हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में स्पेशल भरवा Paneer Wale Bhature बनाने की रेसिपी और उसी के साथ में है बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी सा छोला। तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, आप भी, आपको ये बेहद पसंद आएगी। तो अगर आप इस तरह की कोई रेसिपी ढूंढ रहे हैं तो प्लीज़ एक बार इस रेसिपी को फॉलो कीजिएगा और इसे आप बनाकर अपने फैमिली फ्रेंड्स में एंजॉय कीजिएगा। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो ग्लास पानी गर्म करने को रखा हुआ है सॉस पैन में। जब ये पानी में अच्छा सा बॉयल आ गया तो इसमें मैं दो टेबलस्पून चाय पत्ती डाल रही हूँ। जो भी आप रेगुलर टी लीव्स यूज़ करते हैं वो डालकर इसको आप दो मिनट तक बॉईल कर लीजिए। इस तरह से यहाँ पे चाय पत्ती की पानी हमें यूज़ करनी है, जिसकी वजह से छोले का कलर बहुत प्यारा आता है। तो पानी में जब अच्छा सा बॉयल आ जाए और ये पत्ती बॉयल होने लगे तो बस फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा और इसको साइड पे कर लीजिए। अभी आते हैं, लेते हैं प्रेशर कुकर, जिसमें मैंने लिया हुआ है दो कप छोले, जिसको मैंने ओवरनाइट सोक करने को रखा हुआ था। जब ये सोक हो गए हैं तो अच्छे टूट रहे, फूल जाते हैं ये। तो अब इसमें हमें प्रेशर कुकर में डालकर दो तेज़ पत्ता डालना है, तीन चार पीस हमें इसमें लौंग डालनी है। इसी के साथ दो टुकड़ा दालचीनी का डाल रही हूँ मैं, दो हरी इलायची मैंने डाली है। साथ ही मैं इसमें डालूंगी लहसुन, जिसको मैंने बस कलियां ली और दो आधे पीसेस में कट कर कर डाल दिया है। इसी के साथ मैं आठ दस पीस काले मिर्च के दाने डाल रही हूँ, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसी के साथ इसमें मैं अब डालूंगी नमक। तो नमक आपको यहाँ पे दो टेबलस्पून ऐड करना होगा, जितना छोला लिया है ना आपने उसी का उतना हमें नमक ऐड करना है। नमक डाल देने के बाद में हमें जो चायपत्ती का पानी है उसको छान कर यहाँ पे डाल देना है। तो स्ट्रेन कर कर डायरेक्टली मैंने यहाँ पे डाल दिया फ्रेंड्स, क्योंकि मैंने दो कप छोले लिए थे इसीलिए दो ग्लास पानी लिया था। और बस इसको हमें लिड लगाकर अच्छे से प्रेशर कुक कर लेना है। पाँच छः विसल आने तक हमें इसको प्रेशर कुक कर लेना है, जब तक ये छोले गल नहीं जाते। तो ये देखें, लो मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको पाँच छः विसल लगा लिया है और ये छोले बहुत अच्छे से गल चुके हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं फ्रेंड्स कि आप देख सकते हैं ये टूटे टूटे से नज़र आ रहे हैं। तो बस इसको अभी हमें साइड पे कर लेना है। अब आती हूँ मैं नेक्स्ट स्टेप में, जहाँ पे मैं भटूरे बनाने के लिए डो बना रही हूँ, जिसके लिए दो कप मैंने ऑल पर्पस फ्लावर लिया हुआ है। इसमें मैं दो टेबलस्पून सूजी ऐड कर रही हूँ, यानी कि रवा सेमोलिना। साथ ही मैं इसमें वन टीस्पून नमक ऐड करूँगी, वन टीस्पून मैं इसमें शुगर भी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि भटूरे में हल्का सा शुगर का टेस्ट आता है। इसी के साथ मैं इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करूंगी, जो कि मैंने वन टीस्पून ली है। साथ ही इसको एक्टिवेट करने के लिए मैं दो टेबलस्पून दही डाल रही हूँ। दही पे ही हमें गुनगुना सा दूध डालना है, जिसको मैंने थ्री फोर्थ कप लिया हुआ है। तो बिल्कुल ल्यूक वार्म दूध डालिएगा। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ दो टेबलस्पून कुकिंग ऑयल या रिफाइंड ऑयल। भटूरे के ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपको एक मिक्सिंग बोल में निकाल लेने, मैदे के ऊपर डाल देना है और डालकर इसको हाथों से अच्छे से मिलाना है, क्योंकि ये गुनगुना सा दूध है, शुगर मेल्ट हो जाती है और बिल्कुल अच्छे से ये बंध जाता है। अभी हमें जब ये इकट्ठी होने लगी है, सिमट गई है, तो थोड़ा सा एक चम्मच ऑयल ऊपर से लेना है और इसको पंच लगाकर गूंथ लेना है। बेसिकली इसको हमें बहुत अच्छे से नीड कर लेना है और उसके बाद में इसको रेस्ट पे हमें रखना होगा, जिससे ये थोड़ी राइज हो और जिससे जो भटूरे हैं हमारे बहुत ही फ्लफी फुले फुले से बनेंगे। तो अब इसको थोड़ा सा ऊपर से ऑयल लगाकर इसको हमें ढक कर किसी गर्म जगह पे रख देनी है।
तो इसको कवर कर कर मैं साइड पे रख दे रही हूँ। नेक्स्ट स्टेप में हमें कढ़ाई लेनी है, क्योंकि मैं यहाँ पे इसमें एक सूखे से आलू बना रही हूँ जो कि बहुत चटपटे होते हैं और वो छोले भटूरे के साथ में सर्व किए जाते हैं। उसको बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है, जिसमें मैंने तीन चार पीस आलू लिया, जिसको मैंने इस तरह से डाइसेस में कट कर डाल दिया है। अब हमें इसको फ्राई कर लेना है। तो बेसिकली मैंने स्टार्टिंग के तीन चार मिनट तक ना फ्रेंड्स फ्लेम को मीडियम रखी थी, क्योंकि आलू को हमें थोड़ा गलाना भी है, इसी में ये फ्राई होते हुए सॉफ्ट और टेंडर हो जाते हैं। ये देखिए अब हल्का सा ये फ्राई भी हो रहे हैं और ये टूथपिक डालकर मैंने चेक कर लिया है, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, अंदर तक ये जा रही है और ईजिली बाहर आ रही है। तो अब ये क्रिस्पी भी फ्राई हो गया है, प्लस गल भी गया है। इसी तरह का हमें टेंडर आलू चाहिए। अब इसको निकाल कर एक बोल में रख लीजिए और इसमें डालिए थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर कलर के लिए, प्लस तीखापन आएगा इससे। थोड़ा सा हमें चाट मसाले का पाउडर डालना है, अमचूर पाउडर डालना है और थोड़ा सा भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर डालना है। अभी इसमें जिसमें हमने इसको फ्राई किया था ना, वो एक टेबलस्पून ऑयल भी डालना है, जिससे ये बिल्कुल अच्छे से मसाले इसमें कोट हो जाएंगे और बहुत ही अच्छा सूखा चटपटा आलू बन जाएगा। तो जब भी आप छोले भटूरे बनाया करें फ्रेंड्स, आप ये वाले सूखे आलू बनाकर देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो ये चटपटे आलू रेडी है, इसको साइड पे कर लीजिए। अब जो बचा हुआ ऑयल था ना, जिसमें हमने आलू फ्राई किया था, उसी में हमें डालना है दो प्याज का पेस्ट। तो मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज की पेस्ट तैयार करके रखी हुई है और इसको मैं इसमें डालकर फ्राई कर लेती हूँ। तो फ्लेम हाई रखेंगे और लगातार प्याज को फ्राई कर लेंगे। देखिए जैसे ही मैंने प्याज को फ्राई कर लिया है, इसका कलर बिल्कुल डार्क ब्राउन होने पे आया है। इसी हद तक हमें इसको फ्राई कर लेना है और अब इसमें हमें वन टेबलस्पून लहसुन अदरक की पेस्ट ऐड करनी है। इस पेस्ट को भी डालकर हमें इसके रॉ स्मेल ख़त्म होने तक इसको एक दो मिनट तक अच्छे से भून लेना है। और जैसे ही ये सारे मसाले अच्छे से भून जाते हैं, इस पॉइंट पे हमें इसमें टमाटो की प्यूरी डालनी है। तो मैंने तीन टमाटर फ्रेश टमाटर लिया और उसको प्योरे बना लिया है और यहाँ पे ऐड कर दिया है। अभी ये मसाले में हमें डालने हैं पिसे हुए मसाले, जिसमें हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, देगी मिर्च का पाउडर वन टीस्पून, नमक वन टीस्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून, चाट मसाले का पाउडर वन टीस्पून, थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डाल रही हूँ मैं हाफ टी स्पून और भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून। यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आप चाट मसाला या अमचूर पाउडर नहीं डाल रहे हो तो आप छोले में क्या करें, अनारदाना पाउडर डाल दें। इस मसाले को हमें लगातार अच्छे से भून लेना है। इसी के साथ जिंजर जूलियन और दो तीन पीस हरी मिर्चें डाल रही हूँ मैं। इस मसाले को हमें बहुत अच्छे से भून लेना है, तो थोड़ा पानी डालकर भूनिए अगर मसाला ड्राई हो रहा है तो। जब तक तेल सेपरेट नहीं होने लगे ना, तब तक आपको इस मसाले को अच्छे से भून लेना है। और ये देखिए भूनते हुए मसाले का कलर भी तब्दील हो गया है और ऑयल सेपरेट होने लगा है। तो बेसिकली प्याज टमाटर का मसाला हल्का सुनहरा होने तक भून लीजिए। और अब यहाँ पे मुझे भुनने की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, ये मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। तो इस पॉइंट पे हमें हमारे बॉयल कर कर सारे रखे हुए छोले डाल देने हैं इसमें। आप देख सकते हैं फ्रेंड छोले का कलर कितना प्यारा आया है। इसी तरह से जब भी हम छोले भटूरे बाहर खाते हैं तो ऐसे ही शक्ल का रहता है और बहुत टेस्टी यमी सा लगता है। तो ये डिलीशियस छोला आप घर पे ट्राई कर सकते हो अगर आप इस तरह से बनाओगे तो।
अभी हमें क्या करना है ना फ्रेंड्स, ये मसाले में छोले को अच्छे से मिला लेना है और हल्का हल्का इसको मैश भी करते जाना है, जिसकी वजह से एक अच्छी सी गाढ़ी ग्रेवी हो जाएगी और छोले आपस में लिपट कर कोट हो जाएगा। तो इसी तरह से हमें इसको मैश कर लेना है और अब ये अच्छे से मिल गया है। लो फ्लेम पे मैंने इसको पाँच मिनट कुक कर लिया है। तो अभी हमें इसमें थोड़ा सा गर्म मसाले का पाउडर डालना है। तकरीबन मैंने हाफ टी स्पून डाली है, ये मेरा घर का बनाया हुआ मसाला था, होममेड गर्म मसाला। और इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी का पाउडर वन टीस्पून और फ्रेश हरा धनिया एक मुट्ठी। अभी हमें दोबारा इसको अच्छे से मिलाकर मिक्स कर देना है और ये बहुत ही टेस्टी डिलीशियस हमारा छोले बनकर तैयार हो गया है और ये उतना ही टेस्टी लगता है भटूरे के साथ में। जो मैं आज Paneer Wale Bhature बना रही हूँ ना, उसके साथ में ये छोले आप एक बार ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, इसको बनाकर साइड पर कर लीजिए। और अब हम आते हैं हमारे डो की तरफ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, डो हमारा अच्छा काफ़ी रेस्ट हो गया है। जितने टाइम में छोले बने हैं ये अच्छे से गर्म जगह पे मैंने रख दिया था, तो ये हल्का सा राइस भी होता है और बहुत ही फ्लफी फुले फुले से बनेंगे हमारे भटूरे। अभी थोड़ा सा सूखा फ्लावर ले लीजिए और अब इसको अच्छे से हमें गूँथ लेना है और गूँथने के बाद में इसकी लोई बना लेनी है। इसी के साथ मैं क्योंकि स्टफिंग वाले भटूरे बना रही हूँ ना फ्रेंड्स, तो मैं यहाँ पे Paneer Wale Bhature बना रही हूँ। तो मैंने 200 ग्राम पनीर कद्दूकस कर कर लिया हुआ है। इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाली है मैंने और इसको मैं अच्छे से मिलाकर मिक्स कर दे रही हूँ। और देखें ये मिक्स हो गई है। तो अभी हमें लोई लेनी है जिसको आपने बनाकर रखा था और वो भटूरे की लोई को थोड़ा सा खुश्की लगाकर बड़ा कर लेना है और बीच में स्पेस बनानी है। इस तरह से स्पेस बनाते हुए हमें हमारी जो स्टफिंग हमने पनीर की बनाई है ना, वो तकरीबन दो बड़े चम्मच डाल दीजिए इसमें और उसको अंदर की तरफ दबाकर सील कर दीजिए और साइड्स को उठाते जाइए। स्टफिंग अंदर चली जाएगी और ये पूरा अच्छे से कवर हो जाएगा। तो इस तरह से हमें हमारी स्टफिंग वाली लोइयाँ तैयार कर लेनी है। और अब जब ये सारी रेडी हो गई हैं तो हमें लेना है सूखा बोर्ड पे फ्लावर थोड़ा सा और इसको हमें लंबे शेप में बेलना है। क्योंकि भटूरे को थोड़ा लंबे बना रही हूँ मैं, इसीलिए इसका शेप आपको इस तरह से रखना है, राउंड नहीं बनाकर आप बस बेलते टाइम इसको लंबा बेल दीजिए। और इधर जब भटूरे बन गए हैं तो इनको फ्राई करने के लिए हमें क्या करना है, बहुत अच्छा स्मोकिंग हॉट ऑयल गर्म कर लेना है और एक एक भटूरे को आपको फ्राई कर लेना है। देखिए इस तरह से तेल गर्म करके मैंने इसमें डाल दिया है और ख़ुद ब खुद जैसे ही डाला है ये फूलना शुरू हो गया है। और जब ये फूल जाता है तो अब बस इसकी साइड चेंज कर दीजिएगा, क्योंकि एक साइड ये पूरा अच्छे से गोल्डन ब्राउन फ्राई हो चुका होता है। सूजी जो हमने डाली है ना फ्रेंड्स, उसकी वजह से बहुत ही क्रिस्पी बनता है और प्लस जो हमने चीज़ें डालकर इसको बनाई हैं उसकी वजह से बहुत टेस्टी फ्लफ़ी फूला फूला सा भटूरा बनकर तैयार है। तो देखिए ये बहुत ही ज़बरदस्त सा बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसकी प्लेटिंग कर लेती हूँ, जिसके लिए मैंने थोड़े से प्याज रखे हैं, थोड़ी सी मिर्चें हैं, थोड़ा सा बूंदी का रायता भी रखा है क्योंकि सर्व करते टाइम ऐसा होता है। और इसी के साथ मैंने सूखे चटपटे आलू बनाकर रखे हैं। तो इस तरह से आप भी छोले भटूरे की प्लेट पूरी अरेंज करें, घर पे बनाएं और सभी के साथ में शेयर करें इसकी रेसिपी। बहुत ही उम्दा, बहुत ही टेस्टी बना है ये और बहुत ही आपको अच्छा लगेगा। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो अगर कुछ आपको नाश्ते पे बनाना है, कुछ मेहमान आ रहे हैं गेस्ट के लिए या नाश्ते पे अपनों के लिए कुछ स्पेशल बनाना है तो ये छोले भटूरे पूरे अच्छे से बनाकर आप प्रेजेंट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। ये Paneer Wale Bhature को एंजॉय करें आप और रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.